नमश्कार मैं निखद बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है शरीर में कई तरह की गंबीर बिमारिया हो सकती हैं ये समस्या तब होती है जब हमारे खून में मौझूद संक्रमंट से निपटने वाले रसायन शरीर में सूजन को ट्रिगर करते हैं और जलन का कारण बनते हैं खून में इंफेक्शन होने पर शरीर में कई तरह के बदलाव देखने को मिलते हैं जैसे बुखार, एलर्जी से लेकर पेट संबंदी समस्या तक इसके सेहत के कई दुश्प्रभाव देखने को मिलते हैं ये शरीर में कई अंगों के नकारात्मक रूप से प्रभावित करत साथ ही उनके कारे में रुकावट का कारण भी बनता है खून में इंफेक्शन होने पर सही उपचार के साथ सही खानबान का भी खास द्यान रखने की जरूरत होती है आप क्या खाते हैं या क्या नहीं यह ब्लड इंफेक्शन में एहम भूमी का निभाता है ब्लड जैसे दूद, मचली और अंडे साथ ही कोशिश करें कि धूप में कुछ सवे जरूर बिताएं प्रोबायोटेक्स जैसे धाई, छाच, आचार, आदी एंटी ओक्सिदेंट्स रिच फूड जैसे ग्रीन टी, हल्दी, डार्क चॉकलेट, ब्लूबेरी, स्ट्रॉबेरी बीन्स, चुकुंदर आदी बीटा कैरोटेन से भरपूर फूड जैसे गाजर, पालक, केला, खर्बूजा, खुबानी, शकरकंद, जड़ वाली सबजियां और साग विटामिन E रिच फूड जैसे एवोगाड़ा और पालक, नट्स और बीज, हरी पत्तेदार सबजियां और साग ब्लड इंफेक्शन में क्या नहीं खाना चाहिए, कच्चे फल और सबजियां ना खाएं, हमेशा उन्हें थोड़ा भून कर या स्ट्रीम करके खाएं, कच्चा मास नहीं खाना चाहिए, हमेशा पका हुआ मास ही खाएं, अंडे या कच्चे अंडे खाने से बजे, समुदर फूड जैसे मचली आदी को भी कभी कच्चा नहीं खाना चाहिए, कौफी, चाय और होट चॉकलेट जैसे गरम डिंग्स का सेवन करने से बचे, विशेशग्यों के अनिसार कई वैक्ति खून में इंफेक्शन की समस्या से जूज रहे हैं, तो उन्हें कुछ भी खाने से प झाल